अपना आधा सफर अब पूरा कर लिया है इस दोरान हमने अनेक विश्यों पर बात की स्वाभाविक है कि जो बैस्विक महामारी आई मानव जाती पर जो संकट आया उस पर हमारी बात्चित कुछ जादा ही रही लेकिन इन दिनों मैं देख रहा हूं लगातार लोगों में एक विशय पर चर्चा हो रही है कि आखिर ये साल कब बितेगा कोई किसी को फोन भी कर रहा है तो बाचित इसी विशय से शुरू हो रही है ये साल जल्दी क्यों नहीं बित रहा कोई लिख रहा है दोस्तों से बात कर रहा है कह रहा है कि ये साल अच्छा नहीं है कोई कह रहा ह 2020 शुब नहीं है बस लोग यही चाहते हैं कि किसी भी तरह से ये साल जल्द से जल्द बित जाए साथियों कभी-कभी मैं सोचता हूँ कि ऐसा क्यों हो रहा है हो सकता है ऐसी बातचीज के कुछ कारण भी हो छे-सात महना पहले ये हम कहां जानते थे कि कोरोना जैसा संकट आएगा और इसके खलाफ ये लड़ाई इतनी लंबी चलेगी ये संकट तो बनाई हुआ है उपर से देश में नीत नई चुनवतियां सामने आती जा रही है अभी कुछ दिन पहले देश के पूर्वी छोर पर साइकलोन अमफान आया तो पस्रिमी छोर पर साइकलोन निसर्ग आया कि इतने ही राज्यों में हमारे किसान भाय बहन टीडी दल के हमले से परिशान है और कुछ नहीं तो देश के कही हिस्सों में छोटे छोटे भुकम रुखने का ही नाम नहीं ले रहा है और इन सब के बीच हमारे कुछ पड़ोसियां द्वारा जो हो रहा है देश उन चुनवतियों से भी निपट रहा है वाकई एक साथ इतनी आपदाए है इस स्तर की आपदाए है बहुत कम ही देखने सुनने को मिलती है हाला तो ये हो गई है कि कोई छोटी छोटी गटना भी हो रही है तो लोग उन्हें भी इन चुनवतियों के साथ जोड़ करके देख रहे हैं साथियों मुश्किले आती है संकट आते हैं लेकिन सवाल यही है कि क्या इन आपदाओं की वज़र से हमें साल 2020 को खराब मान लेना चाहिए क्या पहले के छे महने जैसे बिते उसकी वज़र से ये मान लेना कि पूरी साहली ऐसा है क्या यह सोचना सही है जी नहीं मेरे पहरे देशवासियो बिल्कुल नहीं एक साल में एक चुनोति आए या पचास चुनोति आए नंबर कम ज्यादा होने से वो साल खराब नहीं हो जाता है भारत का इतिहास ही आपदाओं और चुनोतियों पर जीत हासिल कर और ज़्यादा निखर कर निकलने का रहा है। सैंक्रों वर्सों तक अलग-अलग आकरांताओं ने भारत पर हमला किया। उसे संक्रटों में डाना। लोगों को लगता था कि भारत की समरचना ही नश्ट हो जाएगी। भारत की संस्कृती ही सबापत हो जाएगी। लेकिन इन संक्रटों से भारत और भी भव्य होकर सामने आया। साथियों, हमारी यहां कहा जाता है, स्रजन शास्वत है, स्रजन दिरंतर है, मुझे गीत की कुछ पंक्सिया याद आ रही है, यह कल कल छल छल बहती, क्या कहती गंगा धारा, युग यूग से बहता आता, यह पुन्य प्रवाह हमारा, उसी गीत में आगे आता है, क्या उसको रोक सकेंगे, मिटने वाले मिट जाएं, कंकड पत्थर की हस्ती, क्या बाधा बन कर आए, भारत में भी जहां एक तरब बड़े-बड़े संकट आते गए, वहीं सभी बाधाओं को दूर करते हुए, अनेकों अनेक स्रजन भी हुए, नए साहित्य रचे गए, नए अनुसंधान हुए, नए सिध्धांद गड़े गए, यानी संकट के दवरान भी हर क्षेत्र में स्रुजन की प्रक्रिया जारी रही, और हमारी संस्कृती पुष्पीत पलवित होती रही, देश आगे बढ़ता ही रहा, भारत ने हमेशा संकटों को सभलता की सीध्यों में परिवर्तित किया है, इसी भावना के साथ हमें आज भी इन सारे संकटों के बीच आगे बढ़ते ही रहना है, आप भी इसी विचार से आगे बढ़ेंगे, एक सो तीस करोड देश वासी आगे बढ़ेंगे, तो यही साल देश के लिए नए किर्टिमान बनाने वाला साल साबित होगा, इसी साल में देश नए लक्ष प्राप्त करेगा, नई उडान भरेगा, नई उचाईयों को छूएगा, मुझे पुरा विश्वास एक सो तीस करोड देश वासीों की शक्ति पर है, आप सब पर है, इस देश की महान परंपरा पर है, मेरे प्यारे देश वासीों, संकट चाहें जितना भी बड़ा हो, भारत के संस्कार निश्वार्थ भाव से सेवा की प्रेणा देते हैं, भारत ने जिस तरह मुश्किल समय में दुनिया की मदद की, उसने आज शान्ति और विकास में भारत की भूमिका को और मजबूत किया है, दुनिया ने इस दोरान भारत की विश्व बंदूत्व की भावना को भी महसूस किया है, और इसके साथ ही दुनिया ने अपनी संप्रभूता और सीमाओं की रक्षा करने के लिए भारत की ताकत और भारत के कमिटमेंट को भी देखा है, लदाख में भारत की भूमी पर आँख उठा कर देखने वालों को करारा जवाब मिला है भारत मित्रता निभाना जानता है तो आँख में आँख डाल कर देखना और उचीत जवाब देना भी जानता है हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मा भारती के गवरों पर आँच नहीं आने जाएंगे साथियों लदाख में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं उनके शावरिय को पुरा देश नमन कर रहा है पुरा देश उनका कृतग्या है उनके सामने नतमस्तक है इन साथियों के परिवारों के तरह ही हर भारतिय इने खोने का दर्द भी अनुखो कर रहा है अपने वीर सपुतों के बलिदान पर उनके परिजनों में गर्व की जो भावना है देश के लिए जो जजबा है यही तो देश की ताकत है आपने देखा होगा जिनके बेटे शहीद हुए वो माता-पिता अपने दूसरे बेटों को भी घर के दूसरे बच्चों को भी सेना में भेजने की बात कर रहे हैं बिहार के रहने वाले शहीद कुंदरकुवार के पिताजी के शब्द तो कानों में गुंज रहे हैं वो कह रहे थे अपने पोतों को भी देश की रक्षा के लिए सेना में भेजूंगा यही होसला हर शहीत के परिवार का है वास्तों में इन परिजनों का त्याग पुजनी है भारत माता की रक्षा के जिस संकल्प से हमारे जवानों ने बलिदान दिया है उसी संकल्प को हमें भी जीवन का धेब बनाना है हर देश वासी को बनाना है हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिस से सीमाओं की रक्षा के लिए देश की ताकत भड़े देश और अधिक सक्षम बने सद्धाजले भी होगी मुझे असम से रजिनी जी ने लिखा है तो उन्होंने पुर्वी लदाक में जो कुछ हुआ वो देखने के बाद एक प्रण लिया है प्रण ये कि वो लोकल ही खरी देंगे इतना ही नहीं लोकल के लिए वो कल भी होगी ऐसे संदेश मुझे देश के हर कौने से आ रहे है बहुत से लोग मुझे पत्रा लिख कर बता रहे हैं कि वो इस और बढ़ चले हैं इसी तरह तमिन्नाडु के मदुराई से मोहन रामामूर्थी जी ने लिखा है कि वो भारत को डिफेंस के ख्षेतर में आत्मंदेर भर बनते हुए देखना चाहते हैं साथियों आजादी के पहले हमारा देश डिफेंस सेक्टर में दुनिया के कई देशों से आगे था हमारे यहाँ अनेको ओर्डिनन्स फेक्टरिया होती थी उस समय कई देश जो हमसे बहुत पीशे थे वो आज हमसे आगे हैं आजादी के बाद डिफेंस सेक्टर में हमें जो प्रयास करने चाहिए थे हमें अपने पुराने अनुभवों का जो लाब उठाना चाहिए था हम उसका लाब नहीं उठा पाए लेकिन आज डिफेंस सेक्टर में टेक्नोलोजी के खेतर में भारत आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास कर रहा है भारत आत्म निर्भरत आगे तरब कदम बढ़ा रहा है साथियों कोई भी मिशन पीपल्स पार्टिसिपेशन जन भागीदारी के बिना पूरा नहीं हो सकता सफल नहीं हो सकता इसलिए आत्म निर्भर भारत के दिशा में एक नागरिक के तोर पर हम सब का संकल्प समर्पण और सयोग बहुत जरूरी है अनिवारिया है आप लोकल खरी देंगे लोकल के लिए वोकल होंगे तो समझे आप देश को मजबूत करने में अपनी भूमी का अनिवार है ये भी एक तरह से देश की सेवा ही है आप किसी भी प्रोफेशन में हो हर एक जगह देश सेवा का बहुत स्कोप होता ही है देश की आवशक्ता को समझते हुए जो भी कार्य करते है वो देश की सेवा ही होती है आपकी यही सेवा देश को कहीं न कहीं मजबूत भी करती है और हमें ये भी याद रखना है हमारा देश जितना मजबूत होगा दुनिया में शान्ती की संभावनाए भी उतनी ही मजबूत होगी हमारी यहां कहा जाता है विद्या विवादाय धनम मदाय शक्ति ही परिशाम परिपीड नाय खलच से साध हो विप्रितम एतत ज्ञानाय दानाय चरक्षणाय अर्थात अगर स्वभाव से दुष्ट है तो विद्या का प्रयोक व्यक्ति विवाद में धन का प्रयोक गमन में और ताकत का प्रयोक दूसरों को तकलीव देने में करता है लेकिन सज्जन की विद्या ज्ञान के लिए धन मदद के लिए और ताकत रक्षा करने के लिए इस्तमाल होती है भारत ने अपनी ताकत हमेशा इसी भावना के साथ इस्तमाल किये है भारत का संकल्प है भारत के स्वाभिमान और समप्रभूता की रक्षा भारत का लक्ष है आत्म निर्भर भारत भारत की परंपरा है भरोसा मित्रता भारत का भाव है बंदूता हम इनी आदर्सों के साथ आगे बढ़ते रहेंगे मेरे प्यारे देश वासियों कोरोना के संकट काल में देश लोकडाउन से बहार निकल आया है अब हम अनलोक के दौर में है अनलोक के इस समय में दो बातों पर बहुत फोकस करना है कोरोना को हराना और अर्थ ववस्ता को मजबूत बनाना उसे ताकत देना साथियों लोकडाउन से ज़्यादा सतर्कता हमें अनलोक के दौरान बरतनी है आपकी सतर्कता ही आपको कोरोना से बचाएगी इस बात को हमेशा याद रखे कि अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं दो गज की दुरी का पालन नहीं करते हैं या फिर दूसरी जरूरी सावधानिया नहीं बरते हैं तो आप अपने साथ साथ दूसरों को भी जोखिम में डाल रहे हैं खास तोर पर घर के बच्चों और बुजुर्गों को इसलिए सभी देशवासियों से मेरा निवेदन है और ये निवेदन में बाहर बाहर करता हूँ और मेरा निवेदन है कि आप लाप परवाही मत बरती हैं अपना भी ख्याल रखिये और दूसरों का भी साथियों अनलोक के दौर में बहुत सी ऐसी चीज़े भी अनलोक हो रही हैं जिन में भारत दसकों से बंदा हुआ था बरसों से हमारा माइनिंग सेक्टर लॉकडाउन में था कॉमर्शियल आक्षन को मंजुरी देने के एक निर्णे जे स्थिती को पूरी तरह से बदल दिया है कुछी दिन पहले स्पेस सेक्टर में एक्तिहासिक सुधार किये गए उन सुधारों के जरिये वर्सों से लॉकडाउन में जकड़े इस सेक्टर को आजादी मिली इससे आत्मनिर भर भारत के अभियान को न केवल गती मिलेगी बलकि देश टेक्नोलोजी में भी एडवांस बनेगा अपने कुर्शिक शेत्र को देखें तो इस सेक्टर में भी बहुत सारी चीजें दसकों से लॉकडाउन में फसी थी इस सेक्टर को भी अब अन्लोक कर दिया गया है इससे जहां एक तरफ किसानों को अपनी फसल कहीं पर भी किसी को भी बेचने की आजादी मिली है वहीं दूसरी तरफ उन्हें अधीक रोण मिलना भी सुनिश्चित हुआ है ऐसे अनेक शित्र है जहां हमारा देश इन सब संकटों के बीच एतिहासिक निर्णे लेकर विकास के नए रास्ते खोल रहा है मेरे प्यारे देश्वासियों हर महिने हम ऐसी खबरे पढ़ते और देखते हैं जो हमें भावुक कर देती हैं यहां में इस बात का स्मरण कराती हैं कि कैसे हर भारतिय एक दूसरे की मदद के लिए तत्पर है वो जो कुछ भी कर सकता है उसे करने में जुटा है अरुनाचल प्रदेश की एक ऐसी ही प्रेरक कहानी मुझे मीडिया में पढ़ने को मिली यहां सियान जिले के मिलेम गाउं ने वो अनोखा कायर कर दिखाया जो समुचे भारत के लिए एक मिसाल बन गया है इस गाउं के कई लोग बाहर रहकर नोकरी करते हैं गाउंवालों ने देखा कि कॉरोना महमारी के समय यह सबी अपने गाउं के और लोट रहे हैं ऐसे में गाउंवालों ने पहले से ही गाउं के बाहर क्वारंटीन का इंतजाम करने का फैसला किया उन्होंने आपस में मिलकर गाउं से कुछी दुरी पर 14 अस्थाई जोपडिया बना दी और यह ताय किया कि जब गाउंवाले लोट कर आएंगे तो उन्हें इनी जोपडियों में कुछ दिन क्वारंटीन में रखा जाएगा उन जोपडियों में साउचारे, बिजली, पानी समेत दैनीक जरुरत की हर तरह की सुविदा उपलप्त कराई गई जाहिर है मिरेम गाउं के लोगों के इस सामुहिक प्रयास और जागुरुता ने सबका ध्यान अपनी और आकर्शित कर लिया साथियों हमारी यहां कहा जाता है स्वभावं न जहाति एव सादुहु आपद गतोबी सन करपुरह पावक्स प्रुष्टह सवरभं लबते तरा अर्थात जैसे कपूर आग में तपने पर भी अपनी सुगंद नहीं छोडता वैसे ही अच्छे लोग आपदा में भी अपने गून अपना स्वभाव नहीं छोडते आज हमारे देश की जो स्रम शक्ती है जो स्रमिक साती है वो भी इसका जीता जाकता उधारण है आप देखिए इन दिनों हमारे प्रवाशी स्रमिकों की ऐसी कितनी ही कहानिया आ रही है जो पुरे देश को प्रेणा दे रही है यूपी के बारा बंकी में गाउं लोटकर आये मजदरों ने कल्याणी नदी का प्राक्रोतिक स्वरुप लोटाने के लिए काम शुरू कर गया नदी का उधार होता देख आसपास के किसान आसपास के लोग भी उत्साईत हैं गाउं में आने के बाद क्वारंटीन सेंटर में रहते हुए आईसोलेशन सेंटर में रहते हुए हमारे स्रमिक साथियों ने जिस तरफ अपने कौशल्य का इस्तमाल करते हुए अपने आसपास के स्थित्यों को बढ़ला है वो अधूद है लेकिन साथियों ऐसे कितने ही किस्से कहानियां देश के लाखों गाउं के हैं जो हम तक नहीं प एक घटनाए घटी होगी अगर आपके ध्यान में ऐसी बात आई है तो आप ऐसी प्रेरग घटना को मुझे जुरूर लिखिए संकट के इस समय में इस सकारात्मक घटना आए ये कहानिया औरों को भी प्रेणा देगी मेरे प्यारे जैस्वास्यों कोरोना वायरस ने निश् लाव ला दिया है मैं लंदन से प्रकासित फाइनांशल टाइंश में एक बहुती दिल्चस्प लेक पड़ रहा था इसमें लिखा था कि कोरोना काल के दोरान अद्रक हल्दी समेत दूसरे मसालों की मांग एशिया के अलावा अमेरिका तक में भी बढ़ गई हैं पूरी इस समय अपनी इम्मुनिटी बढ़ाने पड़ है और इम्मुनिटी बढ़ाने वाले इन चीजों का समन हमारे देश से हैं हमें इनकी खासियत विश्व के लोगों को ऐसी सहज और सरल भासं में बतानी चाहिए जिससे वे आसानी जे समझ सकें और हम एक हेल्दियर अपना योगदान दे सकें मेरे प्यारे देश स्वासियों कोरोना जैसा संकट नहीं आया होता तो शायद जीवन क्या है जीवन क्यों है जीवन कैसा है हमें शायद ये याद ही नहीं आता कई लोग इसी वजह से मानसिक तनावों में जीते रहे हैं तो दूसरी और लोगों लोगों ने मुझे ये भी शेर किया है कि कैसे लोगडाउन के दोरान खुशियों के छोटे-छोटे पहलू भी उन्होंने जीवन में री-डिस्कवर किये हैं। कई लोगों ने मुझे पारंपारी इंडोर गेम्स खेलने और पूरे परिवार के साथ उसका आनन लेने के अनुभव वेज़े हैं। वामन गुंटलू के नाम से खेला जाता है। ये एक प्रकार का स्ट्रेटेजी गेम है जिसमें एक बॉड का उप्योग किया जाता है। इसमें कई खांचे होते हैं जिनमें मौझूद गोली या बीच को खिलाडियों को पकड़ना होता है। कहां जाता है कि ये गेम दक्षिण भारत से दक्षिण पूर्व एशिया और फिर दुनिया में फैला है। साथियों आज हर बच्चा साम सीजी के खेल के बारे में जानता है। लेकिन क्या आपको पता है कि यह भी एक भारतिये पारमपारी गेम का ही रूप है। जिसे मोक्षपाटम या परमपदम कहा जाता है। हमारी यहां का एक और पारमपारी गेम रहा है गुट्टा। बड़े भी गुट्टे खेलते हैं और बच्चे भी। पस एक ही साइज के पांच छोटे पत्तर उठाएं और आप गुट्टे खेलने के लिए त्यार एक पत्तर हवा में उछा लिए। और जब तक वो पत्तर हवा में हो आपको जमीन पर रखे बागे पत्तर उठाने होते हैं। आम तोर पर हमारे यहां इंडोर खेलों में कोई बड़े साधनों की जरूर नहीं होती है। कोई एक चौक या पत्तर ले आता है उसे जमीन पर ही कुछ लगी रेखीत देता है और फिर खेल शुरू हो जाता है। जिन खेलों में डाइस की जरूरत पड़ती हैं कोडियों से या इमली के बीच से भी काम चल जाता है। साध्यों मुझे मालूम है आज जब मैं ये बात कर रहा हूँ कितने ही लोग अपने बच्पन में लोट गए होगे। कितनों को ही अपने बच्पन के दिन याद आ गए होगे। मैं यही कहूंगा कि उन दिनों को आप भूले क्यों है। उन खेलों को आप भूले क्यों है। मेरा घर के नाना, नानी, दादा, दादी, घर के बुजुदगों से आग रहे हैं कि नई पीडी में ये खेल आप अगर ट्रांस्पर नहीं करेंगे तो कौन करेगा। जब ऑनलाइन पढ़ाई की बात आ रही हैं तो बैलेंस बनाने के लिए ऑनलाइन खेल से मुक्ति पाने के लिए भी हमें ऐसे करना ही होगा। हमारी युवापिडी के लिए भी, हमारे स्टार्ट अप्स के लिए भी यहां एक नया आउसर है। और मजबूत अवसर है हम भारत के पारंपारिक इंडोर गेम्स को नए और आकर्शक रूप में प्रस्थूत करें। उनसे जुड़ी चीजों को जुटाने वाले सप्लाइ करने वाले स्टार्ट अप्स बहुत पप्लर हो जाएंगे। और हमें ये भी आद रखना है हमारे भारतिय खेल भी तो लोकल है और हम लोकल के लिए बोकल होने का प्रण पहले ही ले चुके हैं। और मेरे बाल सखा मित्रों हर घर के बच्चों से मेरे नन्य साथियों से भी आज मैं एक विशेस आगरह करता हूँ। बच्चे आप मेरा आगरह मानेंगे ना देखिए मेरा आगरह है कि मैं जो कहता हूँ आप जुरूर करिए एक काम करिए जब थोड़ा समय मिले तो माता पिता से पूछ कर मोबाइल उठाईए और अपने दादा दादी नाना नानी या गर में जो भी बुजूर्ग है उनका इंटर्विव रेकॉर्ड किरिए अपने मोबाइल फॉन में रेकॉर्ड करिए जैसे आपने टीवी पर देखा होगा ना कैसे पत्रकार इंटर्विव करते हैं बस वैसा ही इंटर्विव आप कीजिए और आप उनसे सवाल क्या करेंगे मैं आपको सुझाव देता हूँ हन सहन कैसा था, वो कौन से खेल खेलते थे, कभी नाटक देखने जाते थे, सिनेमा देखने जाते थे, कभी छुटियों में मामा के घर जाते थे, कभी खेत खलिहान में जाते थे, ति वहार कैसे मनाते थे, बहुत से बाते आप उनको पूछ सकते हैं, उनको भी 40-50 साल, 60 साल पुरानी अपनी जिन्दगी में जाना बहुत आनंद देगा और आपके लिए 40-50 साल पहले का हिंदुस्तान कैसा था आप जहां रहते हैं वो इलाका कैसा था वहां परिशर कैसा था लोगों के तौर तरीके क्या थे सब चीजें बहुत आसानी से आपको सीखने को मिलेगी जा बहुत मजाएगा और परिवार के लिए एक बहुती अमुल्य खजाना एक अच्छा वीडियो आल्बम भी बन जाएगा साथियो ये सत्य है कि आत्मकथा या जीवनी आटोबायोग्राफी या बायोग्राफी इतिहास की सच्चाई के निकर जाने के लिए बहुती बुजूरों से बाते करेंगे तो उनके समय की बातों को उनके बच्चपन उनके युवाकाल की बातों को और आसानी से समझ पाएंगे ये बहतरीन मोका है कि बुजूर्ग भी अपने बच्चपन के बारे में उस दौर के बारे में अपने घर के बच्चों को बताएं साथि देश के एक बड़े हिस्से में अब मौनसुन पहुँच चुका है इस बार बारिश को लेकर मौसम विज्ञाने भी बहुत उत्साहित हैं बहुत उमीद जता रहा है बारिश अच्छी होगी तो हमारे किसानों की फसले अच्छी होगी वातावन भी हरा भरा होगा बारिश के मौसम में प्रकृती भी जैसे खुत को रिजुविनेत कर लेती हैं मानो प्रकृतिक समसादनों का जितना दोहन करता है प्रकृती एक तरण से बारिश से समय उनकी भरबाई करती है रीफिलिंग करती हैं लेकिन ये रीफिलिंग तभी हो सकती है जब हम भी इसमें अपनी धर्ती मां का साथ दें, अपना धाइत्वन निभाएं, हमारे द्वारा किया गया थोड़ा सा प्रयास, प्रकृती को, परियावरन को बहुत मदद करता है, हमारे कई देश्वासी तो इसमें बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, करणाटक के मंदावली में एक 85 साल के भुजूर्ग है कामे गौडा जी, कामे गौडा जी एक साधारन किसा है, लेकिन उनका व्यक्तिवितर भहुत असाधारन है, उन्होंने ऐसा काम किया है कि कोई भी आश्चिर में पड़ जाएगा, 80-50 साल के कामे गौडा जी अपने जानवरों को चराते हैं, लेकिन साथ-साथ उन्होंने अपने ख्षेत्र में नए तालाब बनाने का भी बिड उठाया हुआ है, वे अपने इलाके में पानी की समस्याओं को दूर करना चाहते हैं, इसलिए जल सवरक्षन के काम में है, छोटे-छोटे तालाब बनाने के काम में जुटे हैं, आप हैरान होंगे कि 80-85 वसके कामे गौडा जी अब तक 16 तालाब खोद चुके हैं, अपनी म उनका ये प्रयास बहुत बड़ा है, आज पूरे इलाके को इन तालाबों से एक नया जीवन मिला है, साथियों, गुजरात के वडोदरा का भी एक उधान बहुत प्रहरक है, यहाँ जीला प्रशासन और स्थानिये लोगों ने मिलकर एक दिलचर्ष पर मुहिम चलाई है, एक अनुमान है कि इस वजह से हर साल अवसतन करीब दस करोल लीटर पानी बेकार बह जाने से बचाये जा रहा है, साथियों, इस बरसात में प्रकृती की रक्षा के लिए, परियावरन की रक्षा के लिए, हमें भी कुछ इसी तरह सोचने की, कुछ करने की पहल करनी जैसे कही स्थानों पर गणेश चतुर्थी को लेकर तयार या शुरू होने जा रही होगी, क्या इस बार हम प्रयास कर सकते हैं, कि एको फ्रेंडली गणेश जी की प्रतिमाये बनाएंगे और उनहीं का पूजन करेंगे, क्या हम ऐसी प्रतिमाओं के पूजन से बच सकते है जो नदी तालाबों में विसरजित किये जाने के बाद जल के लिए, जल में रहने वाले जीव जन्तों के लिए संकड बन जाती है, मुझे विश्वास है, आप ऐसा जरूर करेंगे, और इन सब बातों के बीश हमें ये भी ध्यान रखना है, कि मौनसून के सीजन में कई बि कर रहना है, और वेजिक आउसदियां, काड़ा, गर्म पानी, इन सब का इस्थमाल करते रहिए, स्वस्त रहिए, मेरे प्यारे देश्वासियों, आज 28 जून को भारत अपने एक बुद्पुर्व प्रधान मंत्री को स्रधाजली दे रहा है, जिनोंने एक नाजुग दौर में देश का नेतुर्त्व किया, हमारी ये पूर्व प्रधान मंत्री स्री पीवी नरसे राव जी की आज जन्म शताब्दी वर्ष की शुरुवात का दीन है, जब हम पीवी नरसे राव जी के बारे में बात करते हैं, तो स्वाभायु के रूप से राजनेता के रूप में उनकी शबी हमारे सामने उभरती हैं लेकिन ये भी सचाई है तो अनेक भाषाओं को जानते थे भारतिये विदेशी भाषाएं बोल लेते थे वे एक और भारतिये मुल्यों में रचे बसे थे तो दूसरी और उन्हें पश्चात्य साइट्य और विज्ञान का भी ज्ञान था वे भारत के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक थे लेकिन उनकी जीवन का एक और पहलू भी है और वो उल्लेखनी है हमें जानना भी चाहिए सात्यों नर्सिमाहराव जी अपनी किशोर आवस्ता में ही स्वतंत्रता अंदोलन में शामील हो गए थे जब हैदराबाद के निजाम ने बंदे मातरम गाने की अनुमती देने से निकार कर दिया था तब उनके खलाब आंदोलन में उन्होंने भी सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था उस समय उनकी उम्र सिर्फ 17 सार थी छोटी उम्र से ही सिमान नर्सिमाहराव अन्याय के खलाब आवाज उठाने में आगे थे अपनी आवाज बुलन करने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ते थे नर्समा राव जी की त्यास को भी बहुत अच्छी तरह समझते थे बहुती साधान प्रुष्ट बुमी से उटकर उनका आगे बढ़ना सिख्षा पर उनका जोड, सिखने की उनकी प्रभुती और इन सब के साथ उनकी नेत्रुत और शमता सब कुछ मरनी है मेरा आग्रह है कि नर्समा राव जी की जन्मुष्टाब्दी वर्ष में आम सभी लोग उनके जीवन और विचारों के भारे में जादा से जादा जानने का प्रयास करें मैं एक बार फिर उन्हें अपनी स्रद्धान लियर्पित करता हूँ मेरे प्यारे देश्वासियों इस बार मन की बात में कई विशों पर बात हुई अगली बार जब हम मिलेंगे तो कुछ और नए विशों पर बात होगी आप अपने संदेश अपने इनोवेटिव आइडियाज मुझे जरूर भेजते रहिए हम सम मिलकर आगे बढ़ेंगे और आने वाले दिन और भी सकारात्मक होंगे जैसा कि मैंने आज सुरू में कहा हम इसी साल यहनी 2020 में ही बहतर करेंगे आगे बढ़ेंगे और देश भी नई उचाईयों को चूएगा मुझे भरोसा है कि 2020 भारत को इस दसक में एक नई दिशा देने वाला वर्ष शाबित होगा इसी भरोसे को लेकर आप भी आगे बढ़िये स्वस्त रहिए सकारात्मक रहिए इनी सुबकामनाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नवश्कार झाउ tân वाला का बहुत वाला को जन्यवाद जिस साथ वाल उत्यवश्कार झाई इंक अपादित श्रीष में डिंवीज़ कि अपादि वाने हैं